दिल्ली में लगातार जल संकट बढ़ता जा रहा है। दिल्ली में पानी की किल्लत से लोग बेहाल हैं। आम आदमी पार्टी के खिलाफ बीजेपी का प्रदर्शन, अलग अलग जगहों पर बीजेपी का प्रदर्शन। ये बड़ी खबर है इस वक्त की। दिल्ली में लगातार पानी की किल्लत बढ़ रही है, लोग बेहाल हो रहे हैं। दिल्ली प्यासी है, आपके लिए संकट इस वक्त सियासी है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की लगातार घेराबंदी की जा रही है। अलग जगहों पर बीजेपी का प्रदर्शन लगातार जारी है। कहीं पर पैदल यात्रा की जा रही है तो कहीं पर नारेबाजी, कभी मटका फोड़ प्रदर्शन लगातार किया जा रहा है। दिल्ली में पानी की किल्लत से लोग बेहाल हो चुके हैं। बूंद बूंद को दिल्लीवासी तरस रहे हैं। आम आदमी पार्टी के खिलाफ बीजेपी का लगातार हल्ला बोल।
दादूपुर डिवीज़न में हथनीकुंड बैराज आता है और एक्सियन हमारे साथ मौजूद हैं विजय गर्ग। एक्सियन साहब, जिस तरह से पानी गर्मी आ रही है, पानी की डिमांड अब ज़्यादा राज्यों में है, खास करके दिल्ली में देखा जाए तो सप्लाई कम मिल रही है, ऐसा आरोप वहाँ के सरकार लगाती है। क्या आपको लगता है पानी कमी है डैम में, आप लोग कितनी सप्लाई कर पा रहे हैं?
हाँ, नमस्कार जी। जितना भी ये जो हथनीकुंड बैराज है जी हमारा, तो इसमें हम जो भी पानी अवेलेबल होता है हमारे पास, जो भी ऊपर से यमुना रिवर के अंदर पानी आता है, तो हम एज़ पर एमओयू जो हमारा हो रखा है स्टेट्स के अंदर, तो उस उसी हिसाब से हम शेयर करते हैं। जो हमारे पास डिमांड आती है उसी हिसाब से हम जो पानी की अवेलेबिलिटी है उसको शेयर करा देते हैं जी।
क्या एमओयू हुआ है जो पांच राज्य हैं जो उसमें?
पांच राज्य हैं, उनके साथ हमारे पास एमओयू हो रखा है भी किसको कितना पानी शेयर से हिसाब से मिलेगा, उसी हिसाब से हम पानी शेयर करते हैं जी।
तो दिल्ली को पूरी सप्लाई मिल रही है, राजस्थान को भी पूरी सप्लाई, हरियाणा को पूरी सप्लाई?
सप्लाई अवेलेबिलिटी के ऊपर जितना पानी अवेलेबल होता है जी वो एज़ पर शेयर बढ़ जाता है। यानी पानी इस वक्त आपको पता ही है पानी काफ़ी कम हो रखा है। इस वक्त जो जो यमुना नदी में पूरा पानी है वो छियालीस सौ क्यूसेक के करीबन है जी, जिसमें से हम तैंतीस सौ क्यूसेक के करीबन हम डब्ल्यूजीसी के अंदर छोड़ रहे हैं जी, और नौ सौ क्यूसेक के करीबन हम यूपी के अंदर ईजीसी के अंदर दे रहे हैं जी।
यूपी के अलावा दिल्ली को कितना इस समय जा रहा है?
हम जी हमारे पास करनाल में मुनक जो है जी, वहाँ से हमारे पास इंडेंट आता है, तो डिमांड आती है, तो वो जो डिमांड भेजते हैं वो कंसोलिडेटेड टोटल डिमांड भेजते हैं, उसी के हिसाब से हम पानी देते हैं। फिर आगे से वहाँ से दिल्ली से सप्लाई होता है जी।
ये मुनक नहर कहाँ से सप्लाई करती है? ये वजीराबाद और जो दूसरा बवाना इंडस्ट्रियल एरिया है उसको?
हाँ, ये करनाल से जाती है जी, फिर उसके आगे वो वजीराबाद और वो आगे जो इंडस्ट्री एरिया है वहाँ पे जाता है पानी जी।
अभी आ, क्या वजह सबसे ज़्यादा मानसून लेट हुआ है उसके कारण दिक्कत है पानी की या फिर और कुछ कारण है?
यही है जी, बारिशें इस वक्त आप जैसे देख गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, बारिशें बिल्कुल भी हुई नहीं है, जिसकी वजह से ये लग रहा है कि ये पानी की कमी हो रही है जी।
जो आरोप एक सरकार लगाती है, दिल्ली सरकार खास करके, कि पानी उनको नहीं मिल रहा है, आप लोग कह रहे हैं कि पानी सप्लाई कर रहे हैं और सात सौ इकसठ क्यूसेक पानी लगातार उस नहर में छोड़ा जा रहा है जो दो जो बांध से निकले गए हैं, जो दो गेट से निकले गए हैं, तो ये इसमें क्या कुछ?
नहीं, मैंने कि जैसा जैसा कि आपको बताया पहले भी कि भी जो हमारे पास पानी सप्लाई होता है, अवेलेबल होता है, वही हम एज़ पर जो हमारे पास अवेलेबल है पानी शेयर करते हैं, तो उसमें कोई हम कमी नहीं करते। आपने हथनीकुंड बैराज विजिट भी करा होगा, वहाँ पे सारा कुछ ऑटोमेटिक सिस्टम है, स्काडा सिस्टम हमारा लगा हुआ है वहाँ पे, और वहाँ पे सारा कुछ कंट्रोल ऑटोमेटेड है, और जो जो उसमें जो भी गेजेस होती हैं भाई किसको कितना पानी है वो ऑटोमेटिकली सभी को पता चल जाता है जी।
ये एक चीज़ और है कि छियालीस सौ क्यूसेक आपने बताया कि डैम इस बैराज में पानी है, अमूमन इस समय ज़्यादा होता है या इससे भी कम होता रहा है?
नहीं, वो तो जी बारिशों के ऊपर डिपेंड करता है। मान लो जनरली कि पाँच से छः हज़ार, पाँच एक हज़ार क्यूसेक हमारे पास जनरली अवेलेबल होता है, तो उसके आसपास है। कभी ये दिन में बढ़ता भी है और घटता भी है, बीच में दिन के अंदर ये तीन हज़ार क्यूसेक भी हो जाता है, फिर रात को ये पाँच हज़ार क्यूसेक भी होता है, तो वो पानी जो यमुना के अंदर जैसा जैसा हमारे पास सप्लाई आती रहती है उस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होता है।
एक चीज़ साहब, एक चीज़ और है कि क्या हिमाचल पानी छोड़ रहा है, जो उम्मीद की जा रही थी कि छोड़ने का बातचीत की जा रही थी, वो छोड़ रहा है?
आ, नहीं, हमारे पास हिमाचल की तरफ से, हिमाचल प्रदेश की तरफ से कोई भी जानकारी हमारे पास नहीं आई है इस बारे में, तो जैसे ही कोई जानकारी आएगी तभी हम शेयर कर पाएंगे जी।
कुल मिलाकर के ये देखा जाए कब तक सुधार होने की गुंजाइश आपको लग रही है?
आ, जी अमूमन 20 तारीख को कह रहे हैं जी भी बारिश आने की उम्मीद है जी। अगर जैसी बारिशें कुछ आती हैं तो सिचुएशन हो सकती है इम्प्रूव हो जाए जी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो ये थे।